किअ मस्कार स्वागत है आपका फंकी क्रिद जाते हैं लेकिन उसकी जगा किनू क्रिद लाते है इसलिए होता है क्योंकि दोनों एक जैसे ले पर खाते हैं यह संथरा नहीं किन्नू है हाला कि दोनों के nutrition value एक जैसे ही होते हैं किनु को आप देशी संत्रे का विदेशी रूप कह सकते हैं इन दोनों में biological काफी अंतर होता है तो चलिए जानते हैं संत्रे और किनु में क्या फर्क होता है यदि रंग की बात करें तो किनु का रंग गहरा dark नारंगी होता है जबकि संत्रे का रंग केसरिया light होता है यदि आकार प्रकार की बात करें तो किनु का आकार संत्रे से बड़ा होता है संत्रा छोटे आकार का होता है इन दोनों के छिलकों की बात करें तो किनू का छिलका मोटा होता है जबकि संत्रे का छिलका पतला होता है जिसे आप आसानी से छिल सकते हैं इन दोनों की उपरी सतह की बात करें तो किनू की उपरी सतह चिकनी होती है एवं एक समान होती है जबकि संत्रे की उपरी सतह उबढखावड होती है सूरी की रोषनी में इन दोनों में क्या होता है किनू सूरी की रोषनी में जल्दी नहीं पकता जबकि संत्रा जल्दी पकने लगता है यदि स्वाद की बात करें तो किनू रसीला वो खटा होता है जबकि संत्रा मीठा पन लिये हुए होता है किनू सस्ता होता है क्योंकि इसकी पैदावार ज्यादा होती है जबकि संत्रा महंगा होता है बीजों की दिश्टी से देखते हैं तो किनू में ज्यादा बीज होते हैं जबकि संत्रे में बीजों की संख्या कम होती है साइट्रस फैमिली के ये दोनों फल स्वास्त के लिहाज से फायदे मन्द होते हैं अता इनका जरूर सेवन करें इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद फिर मिलेंगे नए फैक्ट्स के साथ फंकी फैक्ट्स में झाल